तो प्रथम दृष्टया यहाँ पर शॉर्ट सर्किट का मामला है आग लगने का। शॉर्ट सर्किट के कारण ही आग लगी होगी, लेकिन सूचना चूँकि त्वरित मिली, हम लोगों ने त्वरित इस पर कार्रवाई की। जैसा कि आप देख रहे हैं कि वेयर हाउस है, काफ़ी जो है ये खतरनाक हो सकता था, लेकिन इसको त्वरित रूप से हम लोगों ने कार्रवाई करते हुए इसको आग को डाउज कर दिया। अभी किसी प्रकार के इंजर्ड होने की किसी को सूचना नहीं है, सभी लोग सुरक्षित हैं।
राजधानी patna में लगातार आग का तांडव जारी है। patna जंक्शन पर Pal होटल में भी भयानक आग लगी थी। उसके बाद से कल patna के पुराने Museum में भी आग लगी है। तो वहीं आज एक बार फिर से B S N L exchange office में भयानक आग लगी है। जी हां, आपको बता दें कि राजधानी patna में लगातार आग का तांडव जारी है। कोतवाली थाना क्षेत्र B S N L exchange office में आग लगी है। आग लगने के कारण कैंपस में अफरा तफरी का माहौल बन गया। आग की सूचना मिलते ही मौके पर दमकल की गाड़ियां पहुंची है और आग बुझाने की कोशिश में जुटी है। हालांकि आग लगी की सूचना पर पहुंचे अग्निशमन विभाग के फायर फैक्ट्री द्वारा जो आग पूरी तरीके से काबू पा लिया गया है। वहीं इस मामले की जानकारी देते हुए अग्निशमन विभाग के अधिकारी मनोज कुमार ने बताया है कि आग लगी थी, हम लोग सूचना पर पहुंचे हैं, दमकल की एक दर्जन गाड़ियां पहुंची है, आग पूरी तरह से आग पर काबू पा लिया गया है। अंदर किसी की फंसने की सूचना नहीं आई है। अभी तक की जानकारी में यह शॉर्ट सर्किट से आग लगने की सूचना है। जी हां, ये बताया गया है कि शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगी थी। क्या कुछ कह रहे हैं वो जरा सुने आप लोग।
और आग तो प्रथम दृष्टया यहाँ पर शॉर्ट सर्किट का मामला है आग लगने का। शॉर्ट सर्किट के कारण ही आग लगी होगी, लेकिन सूचना चूँकि त्वरित मिली, हम लोगों ने त्वरित इस पर कार्रवाई की। जैसा कि आप देख रहे हैं कि वेयर हाउस है, काफ़ी जो है ये खतरनाक हो सकता था, लेकिन इसको त्वरित रूप से हम लोगों ने कार्रवाई करते हुए इसको आग को डाउज कर दिया।
अभी क्या स्थिति है? अभी क्या स्थिति क्या है?
अभी पूरी तरह से आग नियंत्रण में, हम लोग आग को डाउज कर दिया।
किस चीज में आग लगी? कोई दिक्कत भी हुआ है? क्षति, कुछ कैजुअलिटी?
अभी किसी प्रकार के इंजर्ड होने की किसी को सूचना नहीं है, सभी लोग सुरक्षित हैं। अभी हम लोग इसको आग के अग्निशमन के कार्य कर रहे हैं और अंदर मुआयना करने के बाद ये हम लोग निर्णय ले पाएंगे कि वास्तविक रूप से कितना लॉस हुआ है या विशेष रूप से किन कारणों से ये आग लगी।
अंदर कोई फंसे हुए भी लोग हैं?
अभी कोई आदमी अंदर फंसा हुआ नहीं।
लगी थी, क्या कुछ हुआ है?
हाँ, नीचे आग लगी, उसके बाद हम लोग चारों तरफ इन्फॉर्म किए, उसके बाद हम लोग बाहर निकले, देखे, उसके बाद आग फैल गया, उसके बाद फायर ब्रिगेड आके सब पूरा कंट्रोल किया।
हाँ हाँ हाँ
आग तो बुझ चुका है, लेकिन अभी डैमेज तो बहुत हुआ है सामान वामान का, ये नहीं पता चल पाया अभी तो ये फायर ब्रिगेड वाले डिटेल बताएंगे।
किस चीज किस चीज में आग लगी है और कैसे आग लगी थी? आग लगने लगने का कारण?
नहीं, फायर हाई वोल्टेज फ्लक्चुएट हुआ था कुछ, बाकी डिटेल तो यही बताएंगे।
हाँ, तो मैंने किस चीज में आग लगी थी ये हम जानना चाह रहे हैं।
वहाँ अंदर इतना धुआं है कि नहीं जा पा रहे हैं हम लोग।
किस रू, रूम उसमें?
नीचे नीचे ग्राउंड फ्लोर में आग लगी थी।
क्या नाम है आपका?
स्वप्निल।
स्वप्निल जी।
हाँ, हम यहीं पे, मेरा ऑफिस एन एच पी सी में, इसी में नौकरी करते हैं हम लोग।
क्या करते हैं आप यहाँ?
तो आपने सुना इन्होंने क्या कुछ कहा है। लगातार गर्मी को देखते हुए patna में लगातार गर्मी के कारण आग लग रही थी और लगातार आग का तांडव जारी है। आए दिन कहीं ना कहीं से आग लगी की खबरें और सूचना जरूर प्राप्त हो रही है। जैसा कि कल कल ही patna के पुराने Museum में आग लगी है, तो वहीं आज B S N L exchange office में आग लगी है। कोतवाली थाना की जो पुलिस है वो मौके पर पहुंची है, साथ ही फायर ब्रिगेड की टीम जो है वो भी मौके पर पहुंची है। कुछ हद तक आग को काबू पा लिया गया है, साथ ही किसी के फंसने या फिर किसी के भी घायल होने की कोई खबरें फिलहाल नहीं आई है। ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें N B C twenty four पर।